हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ spider Plant की care tips. देखिए, ये सुंदर से फ्लावर spider Plant के हैं। काफ़ी छोटे छोटे से वाइट कलर के इसमें ये सुंदर से फ्लावर आते हैं। spider Plant एक परमानेंट प्लांट है, जिसे आप इंडोर और आउटडोर दोनों जगहों पे रख सकते हैं। कम केयर में ये प्लांट काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है। सबसे खास बात यह है कि ये बेस्ट एयर प्यूरीफाई प्लांट भी है, तो इस प्लांट को आप अपने घर पे ज़रूर लगाएँ। पहले हम बात करेंगे कि हम spider Plant को किस तरीके के पॉट पे लगाएं। spider Plant को हम छोटे से छोटे पॉट पे भी ग्रो कर सकते हैं, जैसे कि ये पॉट है चार इंच का। ये देखिए, इसमें भी ये ग्रो हो रहा है। साथ ही हम ग्रो कर सकते हैं इस तरीके के पॉट पे। ये देखिए, इसमें मेरे दो प्लांट लगे हैं। छः इंच का पॉट है, बस इसकी जो चौड़ाई है थोड़ा सा ज़्यादा है और इसमें भी ये बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। और इसके बाद ये देखिए, ये है मेरा चौदह इंच का पॉट। ये पॉट चौदह इंच का है और इस पॉट में आप इसकी ग्रोथ देखिए। इस पॉट में इसकी ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। चार साल से ये प्लांट इसी पॉट पे लगा हुआ है। चार साल के अंदर इस पॉट में इस प्लांट से काफ़ी ज़्यादा बेबी प्लांट गुच्छों में निकलते रहते हैं। सबसे मेन बात यह है कि जब भी हम spider Plant को बड़े पॉट पे लगाते हैं तो इसमें से काफ़ी ज़्यादा बेबी प्लांट निकलते हैं और हमारे जो प्लांट की ग्रोथ है बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। और जब हम spider Plant को किसी छोटे पॉट पे लगाते हैं तो प्लांट की ग्रोथ तो होती है, लेकिन उसमें से ज़्यादा बेबी प्लांट नहीं निकल पाते और उसकी ग्रोथ एक टाइम के बाद बिल्कुल रुक जाती है। तो आप देखिए, इसमें काफ़ी ज़्यादा इसकी ग्रोथ है, क्योंकि क्या होता है, जो spider Plant है इसमें जो ट्यूबर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा नीचे चले जाते हैं मिट्टी के, और जितने वो नीचे जाते हैं उतनी ही इस प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होती है। आप देख सकते हैं कितने सारे इसमें बेबी प्लांट निकले हुए हैं, बिल्कुल गुच्छों से मेरे इसमें जो बेबी प्लांट हैं वो निकलते रहते हैं। बात करते हैं वाटरिंग की। ये देखिए, ये इसके ट्यूबर्स हैं। ये पॉट, इस पॉट में ये लगभग चार सालों से लगा हुआ है और इसकी ग्रोथ भी अच्छी है, तो शायद इसकी अब रूट बाउंडिंग हो गई है, इसीलिए इसके जो ट्यूबर हैं ये मेरे ऊपर आ गए हैं। तो देखिए, एक ट्यूबर मैंने आपको निकाल के दिखा रही हूँ। तो हम कर रहे हैं वाटरिंग की बात। तो इस प्लांट को बहुत ही कम वाटरिंग की ज़रूरत होती है। अगर आप इसमें ज़्यादा वाटरिंग करते हैं, जो इसके नीचे से ये ट्यूबर हैं वो गल के सड़ जाते हैं, और जो ये छोटा पॉट है इसमें इसके जो ट्यूबर है इनकी ग्रोथ हो नहीं पाती, काफ़ी छोटे-छोटे और पतले से रह जाते हैं, इसलिए छोटे पॉट में ये प्लांट की ग्रोथ क्या है रुक जाती है।
और जो ये ट्यूबर हैं, ये अपने अंदर पानी और अपना जितना भी फ़ूड है वो स्टोर करके रखता है। तो इसीलिए हमें जो spider Plant है, इसको वाटरिंग थोड़ा कम करनी होती है। अगर आप ज़्यादा वाटरिंग करते हैं तो जो ये ट्यूबर हैं वो गल के सड़ जाते हैं। ये देखिए, इसको दबाने से इसमें कितना सारा ये पानी निकल रहा है। तो इसीलिए आप जब भी spider Plant लगाएँ तो उसमें चेक कर लें, जब आपको लगे कि दो इंच तक की मिट्टी बिल्कुल सूख चुकी है, उसके बाद ही आप उसमें पानी दें। अब इसके बाद हम बात करते हैं इस प्लांट की सनलाइट की। तो आप इस प्लांट को ऐसी जगह रखें जहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट आती हो। बिल्कुल सीधी अगर धूप की इसमें रोशनी पड़ती है तेज़ गर्मियों वाली, तो इसकी जो टिप्स होती हैं वो बिल्कुल सूखने लगती हैं। और आप इसे इंडोर भी रख सकते हैं। इंडोर अगर आप इसे किसी विंडो के पास रखते हैं तो बहुत अच्छा है। और अगर आपके पास कोई विंडो नहीं है जहाँ पर से धूप आती है तो आप इसे हफ़्ते में एक दिन धूप दिखाइए और टाइम इसे अंदर ग्रो कर सकते हैं। और साथ ही आप इसे ऐसी जगह पर रख सकते हैं जहाँ पर एक दो घंटे की सनलाइट आती हो। अब हम बात करेंगे इसकी मिट्टी की। आप इसे किसी भी मिट्टी पर लगा सकते हैं, लेकिन मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए। मिट्टी ऐसी हो जिसमें पानी ना रुके। मिट्टी में आप थोड़ा सा सैंड मिलाइए जिससे कि मिट्टी काफ़ी ज़्यादा बुरबुरी बन जाए। अब हम बात करते हैं इस प्लांट की प्रोपोगेशन की। इसको हम दो तरीके से प्रोपोगेट कर सकते हैं। एक तो जो ये प्लांट होता है खुद के बेबी प्लांट निकालते रहता है। जैसे ये देखिए, एक ये बड़ा प्लांट है इसका और इसके बगल में ये छोटा सा बेबी प्लांट इसका खुद ही निकल गया है। टाइम टाइम पे ये प्लांट अपने बेबी प्लांट निकालते रहता है। और दूसरा जो तरीका है, ये देखिए इस तरीके की इसमें से स्टिक निकली रहती हैं और उस स्टिक में इसमें ढेर सारे गुच्छों में ये बेबी प्लांट निकल जाते हैं। बहुत ही लंबे टाइम तक अगर हम इन बेबी प्लांट को अलग करके नहीं लगाते तो ये इस तरीके से सूख के ख़त्म हो जाते हैं। टाइम पहले ये बेबी प्लांट मैंने निकाल के इसमें से ग्रो किए हुए हैं और अभी भी इस प्लांट में मेरे काफ़ी ज़्यादा बेबी प्लांट हैं। ये पॉट मेरा काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, इसलिए इस प्लांट से काफ़ी ज़्यादा मेरे को बेबी प्लांट इसके मिले हैं। तो ये देखिए गुच्छों में है और साथ में आप इनकी ये रूट्स देख सकते हैं। और ये रूट वाले छोटे-छोटे बेबी प्लांट को लगाते हैं तो ये प्लांट हंड्रेड परसेंट आपके लग जाते हैं। और, और अगर आपके बेबी प्लांट लगते नहीं हैं, spider Plant के लगते ही सूख जाते हैं, तो आप ये गलती करते होगे कि आप इस तरीके के बेबी प्लांट लगाते होगे जिनके नीचे से बिल्कुल भी रूट नहीं होती हैं। इस तरीके के अगर आप बेबी प्लांट लगाएँगे जिनके नीचे बिल्कुल भी रूट नहीं है तो वो नहीं लग पाते हैं। तो हमेशा ऐसे बेबी प्लांट लगाएँ spider Plant के जिनके नीचे से हल्की हल्की सी रूट बनी हुई हों।
तो इस तरीके से आप भी इस प्लांट को लगाइए, बहुत ही कम केयर में बहुत ही अच्छे से ये प्लांट ग्रो करता है। बस इसमें वाटरिंग और सनलाइट का ध्यान रखें कि इसे कम वाटरिंग चाहिए और बिल्कुल हल्की सी सनलाइट चाहिए। बस इन दो चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपका spider Plant बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। तो इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए आप इसमें महीने दो महीने में कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल दें और फरवरी और अक्टूबर के महीने में एक कोई भी solid compost, kitchen compost, vermi compost या फिर काउडंग कंपोस्ट, उसकी एक दो मुट्ठी आप इसमें डाल सकते हैं। तो इस तरीके से ये प्लांट हमारा काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा। और अगर आपके प्लांट की इस तरीके से टिप्स जल रही हैं तो इसका ये कारण होता है कि इस प्लांट को हम, इस प्लांट को थोड़ा ज़्यादा सनलाइट मिल रही है। ये देखिए, ये मेरा प्लांट इंडोर है और आप इसके टिप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छी नज़र आ रही है। तो थोड़ा सा ज़्यादा धूप पड़ती है तो इस प्लांट में तो इसकी टिप है वो जलने लगती हैं। तो इसलिए इस प्लांट को आप सेमी शेड में रखें या फिर ऐसी जगह पर रखें जहां सुबह या शाम की एक घंटे की सनलाइट मिलती हो। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।